नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। himachal pradesh के हाईकोर्ट ने एक ऑर्डर दिया है जिसमें unconstitutional बोला गया है इनकी सरकार द्वारा लगाए हुए वाटर टैक्स को या water cess को। ये किसकी सरकार की बात हो रही है आप समझ सकते हैं, himachal pradesh है और इनका नाम है सुक्खू जी। इनके सरकार ने टैक्स लगाया वाटर पे, किसको बोला चार्ज कर रहा हूं मैं, किसको, जो hydropower generation हो रहा है वहां पे बोला उसमें भी टैक्स लगाएंगे हम, सेस लगाएंगे। और इनका पूरा मतलब था कि 2000 करोड़ रुपए मुझे कमा लेना है। हाईकोर्ट ने बोला क्या कर रहे हैं, गलत है, कॉन्स्टिट्यूशनलिटी तो देखिए इनकी। As per the Constitution of India, I have certain articles in front of you. Article 288 is in my mind. And Article 288 साफ बोलता है exemption from taxation by states in respect of water or electricity in certain cases. और अगर आपको टैक्स लगाना भी है तो आपको बिना प्रेसिडेंट के परमिशन के, बिना that bill that is going to play some और put some tax, without president having given its assent or his or her assent, you cannot put a tax. ये तो हुआ ही नहीं, आपने प्रेसिडेंट साहब को तो पूछा ही नहीं और आपने टैक्स लगा दिया, तो कैसे मिलेगा? हाई कोर्ट ने unconstitutional कर दिया। पर सुनिए, अभी आर्टिकल 288 की बात थी, दो और आर्टिकल है, आर्टिकल 286 और 287। आर्टिकल 286 बोलता है that there is a restriction as to imposition of tax on the sale or purchase of goods. मैं अगर बिजली बेच रहा हूं तो स्टेट, मैं स्टेट के बाहर बिजली बेच रहा हूं तो स्टेट का कोई दायित्व नहीं कि वो टैक्स लगाए। तो आप टैक्स कैसे लगा रहे हो on the things that I am producing and I am sending it outside, आप टैक्स कैसे लगा रहे हो? 287 देखिएगा, that is exemption from taxes on electricity. और यहां पे तो आपको जबरदस्त बता दे, अगर कोई सेंट्रल का ऑर्गेनाइजेशन या खुद सेंटर का कोई उपक्रम है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई डिपार्टमेंट है, स्टेट्स उसके ऊपर टैक्स नहीं लगा सकती फॉर द इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम्ड, हम उसके ऊपर टैक्स नहीं लगा सकते। तो अब यहां पे विवाद चालू हुआ कि सेंटर वर्सेस स्टेट में थोड़ा सा भेदभाव होने लगा था, लोग समझ नहीं पा रहे थे। वाटर बड़ा कंफ्यूजिंग है और वाटर एज अ सब्जेक्ट कहां है आइए देखते हैं। वाटर मुझे दोनों में मिल रहा है, पर हाँ खास करके जो मिल रहा है वो मिल रहा है स्टेट लिस्ट के एंट्री नंबर 17 में। एंट्री नंबर 17 में लिखा हुआ है water supply, irrigation, canal, drainage, embankment, water storage, water power. अब इसको देखकर himachal pradesh, himachal pradesh की सरकार सोची कि ये तो पूरा मेरा एम्बिट है और लगा दो टैक्स, लगा दिया। सेंट्रल लिस्ट में एंट्री 56 है और लिखा है in the public interest interstate rivers have to be legislated upon by the centre. तो इन दोनों के बीच में क्लैश हुआ, स्टेट बोला मेरे पास पावर है, सेंटर बोला मेरे पास पावर है।
अब हालांकि इसका निष्कर्ष निकाला कैसे जाए, क्योंकि ये सेंटर ने अपना पावर कभी आज तक इस्तेमाल नहीं किया। सेंटर ने बस एक बार रिवर बोर्ड एक्ट बनाया था। आप नीचे ईयर बताइएगा किस ईयर में आया था रिवर बोर्ड एक्ट, आपको बता दें आज तक एक भी रिवर बोर्ड नहीं बनाया गया। उसके बावजूद भी एक्ट आया था इस पावर को यूज करके, इसके अलावा ये पावर कभी यूज नहीं किया गया। तो इसको देखकर तो लगता है कि स्टेट के पास पावर है, बट आर्टिकल 288 तुरंत बोलता है कि आप नहीं लगा सकते हो tax without president being giving or given some assent to it, or you referring it to the president, you reserving the bill for the president and the president so gives the assent, तब आप लगा सकते हो। अच्छा, अब कहानी आइए और भी एक समझते हैं। मेरा विवाद आर्टिकल और का भी है, आर्टिकल 246 का भी, 265 का भी है। देखिए आर्टिकल 246 अपने में बहुत सीधा बोलता है कि ये वो सब्जेक्ट हैं जिन पे लॉज बनाने का हक पार्लियामेंट का है और लेजिस्लेचर का, जहां पे मुझे लिस्ट सिस्टम मिला। तो स्टेट लिस्ट और सेंट्रल लिस्ट का जो ब्यौरा है वो मिला मुझे आर्टिकल 246 से, और इसी को देखकर लोग अपना टैक्सेशन चुनते हैं कि कहां कौन टैक्स लगा सकता है। तो स्टेट ने बोला कि पावर का वाटर पे टैक्स लगाने का तो मेरे अंदर है, पर सेंटर ने बोला कि आप इलेक्ट्रिसिटी पे नहीं लगा सकते, आप कोई चीज बाहर जा रही उस पे नहीं लगा सकते, और जो सेंटर जिसमें इन्वॉल्व है आप उस पे नहीं लगा सकते। तो how are you putting the taxes without president coming into the picture? 265 साफ बोलता है भाई देखो, there should not be any tax levied except by authority of law. तो आप लॉ तो बनाओ, पर लॉ बनने का तरीका ही अगर गलत हो, लॉ का प्रोसीजर स्टैब्लिश जो है वही गलत हो, तो आप unconstitutional ही काम कर रहे होगे। ये आता है इससे। तो आर्टिकल 265 बहुत सा-, साफ शब्दों में लिखता है that you can not levy a tax without the appropriate procedure being followed and the authority by the law. अगर आप प्रोसीजर ही फॉलो नहीं करोगे तो लॉ गलत बन जाएगा। और यही बात यहाँ पे बार-बार देखी जा रही थी। तो जो ये टैक्स लगाने का इन्होंने चालू किया था, this tax they brought by water cess, ये बिल्कुल unconstitutional घोषित कर दिया गया था। So this was all about this water का थिंग। अगर आपको लगे कि कुछ आर्टिकल्स बड़े इंपॉर्टेंट यहाँ पे लगे तो जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। आपको बता दें, बाकी अगर आपको जुड़ना है हमारे साथ, we have got n number of packages with us. आप एक लीजिए, सारे कोर्स आपको मिल जाएंगे। हमारा ये एक नया बैच चालू होने वाला है, आप इसमें भी जुड़ सकते हैं हमारे साथ। We have March extension offer going about. जैसे ही जुड़ेंगे CMC कोड लगाएंगे, आपको फायदा मिल जाएगा, एक्सटेंशन मिल जाएगा। फाउंडेशन बैच भी हमारा मार्च 8 से चालू हो रहा है, आप इसमें भी जुड़ सकते हैं, जो मतलब आज से ही हो रहा है। CMC कोड याद रखिएगा, my code is CMC that you can use, and we have this current affairs का thing going on, you can still look for it. और ये चैंपियनशिप बड़ी इंपॉर्टेंट है, कुछ नहीं करिए तो चैंपियनशिप तो दे ही दीजिए, प्रैक्टिस हो जाएगा आपको। पर रजिस्टर कैसे करेंगे, डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, क्लिक करिए और वहां लिखिए CMC, रजिस्टर कर लेंगे आप। That would be all from my side. Thank you so much, take care, जय हिंद।